नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? अभी पिछले कुछ ही दिनों में, एक या दो ही दिनों में कुछ ऐसी घटनाएं घटी जो आप सभी ने देखी होंगी, आप सभी ने महसूस किया होगा उन घटनाओं को कि यार ऐसा कैसे हो सकता है। लिटरली ये रिएक्शंस आए थे मेरे पास कि how it is possible, ऐसा कैसे हो सकता है। क्या हुआ था मैं वो आपको बताता हूँ। देखिए, मई का महीना जब चल रहा था, मई के महीने के जब एंड के दिन चल रहे थे, तब मैंने एक वीडियो बनाया था कि जून के महीने में प्लेनेटरी ट्रांजिट कैसा रहने वाला है और उसके कारण से क्या क्या रिजल्ट्स निकल के आने वाले हैं। और साथ ही साथ मैंने एक और वीडियो बनाया था कि जून के महीने में कौन कौन सी घटनाएं घटने वाली हैं। और उसके बाद जून का महीना शुरू हुआ और जैसे जैसे वो घटनाएं जो मैंने बताई थी वैसे वैसे उन घटनाओं का दौर भी शुरू हो गया। और साथ ही साथ एनर्जी कैलकुलेशन में जो मैं एक दिन पहले बता देता हूं कि अगले दिन क्या होने वाला है, कुछ वैसी घटनाएं भी यहां पर घटते हुए नजर आई। इसमें जो महत्वपूर्ण घटनाएं थी, सबसे पहला कि मौसम तो डेफिनेटली चेंज हो ही रहा है, बारिश सडनली कहीं ना कहीं आ ही रही है और बादलों की गर्जन बहुत तेज यहां पर होते हुए दिखाई दे रही है। सेकंड यहां पर देखा जाए तो सेकंड प्रेडिक्शन जो हमारा सही हो चुका है अब तक कि स्पेस से रिलेटेड चीजें बढ़ चुकी हैं, यू एफ ओ की खोज और भी ज़्यादा तेज़ हो चुकी है और कहीं ना कहीं साइंटिफिक रिसर्च और भी ज़्यादा तेज़ इस पे हो चुका है। तीसरा प्रेडिक्शन जो हमने कहा था कि आग लगने की घटनाएं विस्फोटक योग बनते ही बूम करेगी और वापस से वैसा ही हो गया। पाकिस्तान की तरफ से न्यूज़ आई, दो ट्रेनें आपस में भिड़ गई। इंडिया में न्यूज़ आई, मुंबई में आग लग गई और पुणे में भयंकर आग लग गई है। अनएक्सपेक्टेड, इतने लंबे समय बाद वापस से आग कैसे लग सकती है? अप्रैल के महीने में और मई के महीने में कोई आग नहीं थी। मार्च के एंड में जब अंगारक योग था तब भयंकर आग थी और वापस से जून के महीने में यहां पर आग की घटना हमें देखने को मिल रही है। तो ये कोई कोई बहुत बड़ा मैजिक नहीं है, it's all about the planetary positions and it's all about the science. इसके बाद एक और बहुत बड़ा प्रेडिक्शन जो कि मैं कंटिन्यू कहता हुआ आ रहा था कि the soon things will happen like this, इसके होने की तो कोई संभावना ही नहीं थी, किसी को कोई एक्सपेक्टेशन ही नहीं थी कि यार ये घटना भी घट जाएगी। और वो थी प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा लाइव आके वैक्सीनेशन के बारे में बात करने की। अनएक्सपेक्टेड न्यूज सभी के लिए यहां पर था कि वैक्सीनेशन पे जोर मैंने कहा था कि जून के महीने में दे दिया जाएगा, अवेयरनेस फैला दिया जाएगा और वैक्सीनेशन वैक्सीनेशन के लिए कोई बड़े डिसीजन यहां पर लिए जा सकते हैं, और वैसा ही यहां पर होते हुए देखा प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा कुछ ऐसे डिसीजंस जिसके कारण से राजनीतिक उठापटक में अभी बहुत बड़ी चीजें हो सकती हैं यहाँ पर, बट लिया गया कोई डिसीजन जो कि हमारी कैलकुलेशन में क्लियरली यहाँ पर मेंशन हो रहा था।
तो दोस्तों कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज़ यहाँ पर होते हुए दिखाई दे रही है। अभी तो जून का महीना शुरू हुआ है, गिनती के दिन अभी दस ही हुए हैं पूरे, और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें होना बाकी हैं। समय समय पर मैं आप सभी को कंटिन्यूसली बताता रहूँगा कि क्या क्या चीज़ें होने बाकी हैं और क्या क्या चीज़ें यहाँ पर होते हुए दिखाई दे रही हैं। देखिए, जून का जो महीना है वो बहुत सारी चीज़ों को लेके आ रहा है, बहुत सारी चीज़ों को आप सभी के सामने रखेगा और बहुत सारी चीज़ों में चेंजेस में, बदलाव में ये महीना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। वो सभी लोग जो एस्ट्रोलॉजी पर विश्वास करते हैं वो डेफिनेटली यहाँ पर सरप्राइज हैं कि यार किस टाइप का कैलकुलेशन है और किस तरह से चीज़ें चल रही हैं। I have received so many questions, so many messages कि sir again you prove that things are going bang on prediction, कैसे हो सकता है, क्या हो सकता है, क्यों हो रहा है, आप और ज़्यादा डीप में बताएं और ज़्यादा डीप कैलकुलेशन करके बताएं। और वो सभी लोग जो एस्ट्रोलॉजी पे विश्वास ही नहीं करते थे, जो कुछ दिनों पहले चैनल से जुड़े थे, जो कुछ समय से काफ़ी कैलकुलेटिव तरीके से ऑब्जर्वेशन के साथ चेक करने, कुछ you know कुछ व्यूअर्स होते हैं जो चेक करते हैं कि प्रेडिक्शन कैसा जा रहा है। I have few viewers and the great viewers and I thank you for them, जो कि ऐसा काम करते हैं मेरे लिए या फिर जो अपने लिए काम करते हैं। वो क्या करते हैं, लिटरली उन्होंने मुझे शेयर किया है कि they are writing the predictions, whatever I am telling in the videos they are writing in their notebooks and they are checking कि ये चीज़ हो रही है या ये नहीं हो रही है। And this is literally a great opportunity for me, ki uh, a great moment for me basically ki somebody is doing this, somebody is checking my uh, uh, video, somebody is checking my predictions, and I really thankful all of you, all of you जो भी मेरे वीडियोस देखते हैं, जो भी मेरे वीडियोस पे टाइम स्पेंड करते हैं, जो भी मेरे वीडियोस में अपना एफर्ट डालते हैं, उन सभी को मैं बहुत शुक्रिया अदा यहाँ पर करना चाहता हूँ। अभी और भी चीज़ें होंगी, और भी घटनाएं होंगी और और भी भविष्यवाणियां यहाँ पर सही होते हुए आप सभी को नजर आने वाली है। जून का महीना अब चेंज होने वाला है, सूर्य ग्रहण यहाँ पर लगने वाला है और सूर्य ग्रहण के साथ साथ शनि अमावस्या भी होने वाली है, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा लाइव सेशन में। बहुत जल्दी हम करेंगे लाइव सेशन शाम के समय में, और उसमें मैं आपको बताऊंगा कि सूर्य ग्रहण, शनि अमावस्या आपको कैसा ध्यान रखना है, आपको आखिर क्या ध्यान रखना है, इसके बारे में हम चर्चा जरूर करेंगे। इसके अलावा सूर्य ग्रहण के बाद एक और बड़ी चीज जो यहाँ पर होगी, बड़ा परिवर्तन, जिसको हम कहते हैं कि बिग चेंज, वो रहेगा सूर्य का परिवर्तन। मिथुन संक्रांति के साथ जब यहाँ पर सूर्य का परिवर्तन रहेगा, so that will be the great change in this month. जून के महीने में एक बड़ा परिवर्तन यहाँ पर होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि इस परिवर्तन में ऐसा क्या खास है, सूर्य राहु के एक्सिस से हट जाएंगे, सूर्य बिल्कुल न्यूट्रल यहाँ पर होता हुआ चला जाएगा और मिथुन राशि का सूर्य तो डेफिनेटली यहाँ पर अच्छा रिजल्ट देने ही वाला है। मिथुन राशि के सूर्य में कोई खराबी नहीं रहेगी, क्योंकि मिथुन राशि में ही तो सूर्य का इंतजार था।
एंड फटाफट से मरकरी रेट्रोग्रेड से डायरेक्ट होके अपनी घर की तरफ प्रस्थान करेगा और शुक्र तो ऑलरेडी वहां पर बैठा हुआ है, शुक्र भी आगे जंप करेगा एंड चीजें सारी की सारी यहां पर बैलेंस्ड होते हुए नजर आने वाली हैं। अब जो एक महत्वपूर्ण घटना घटने वाली है, ये घटने वाली है पानी के अंदर, जमीन के ऊपर कंपन जिसको हम कहते हैं। नोट कर लीजिएगा, अभी बता रहा हूं, हो सकता है शाम को ही हो जाए, हो सकता है कल ही हो जाए और हो सकता है परसों ही होते हुए देखने को मिल जाए। एक ऐसी प्रेडिक्शन जो यहाँ पर अनएक्सपेक्टेड प्रेडिक्शन मैं एक बार फिर यहाँ पर करने वाला हूँ, वो है यहाँ पर कंपन को लेके। कंपन इन the sense कि यहाँ पर ज़मीन में कंपन हो सकता है, समुद्र में कंपन हो सकता है और कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह से एक बड़ा सुनामी, एक बड़ा तूफान, एक बड़ी आंधी यहाँ पर आ सकती है। नेचर ये इंडिकेट कर चुका है, नेचर का डिज़ाइन पैटर्न बन चुका है और बहुत जल्दी ये सिचुएशन यहाँ पर होते हुए दिखाई देंगी। भूकंप के आने के चांसेस ज़्यादा हैं और पानी में भूकंप जो कि सुनामी को इंडिकेट करेगा, ऐसे चांसेस थोड़े से ज़्यादा दिखाई देते हैं। Let's see कि क्या होता है। बहुत अच्छी बात क्या है, अच्छी बात यह है कि जुपिटर का रेट्रोग्रेशन है वो आफ्टर सूर्य ग्रहण हो रहा है, not the before सूर्य ग्रहण। अगर जुपिटर का रेट्रोग्रेशन सूर्य ग्रहण के पहले हो जाता तो शायद सिचुएशंस यहाँ पर खराब हो सकती थी या और भी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकती थी। बट जुपिटर का जो रेट्रोग्रेशन है ये सूर्य ग्रहण के बाद हो रहा है और वो भी दस दिन के बाद हो रहा है। ये एक बहुत बड़ी घटना है। और उससे भी पहले जुपिटर के रेट्रोग्रेशन पे सूर्य का राशि परिवर्तन हो जाएगा, ये एक और भी ज़्यादा अच्छी बात है क्योंकि जब जुपिटर रेट्रोग्रेड रहेगा तो सूर्य का राशि परिवर्तन मिथुन में हो चुका होगा। ये एक और पॉजिटिव साइन हमारे लिए रहेगा। So every time the planetary positions are not bad positions. Make sure कि आप चीज़ों को सही से देखना सीखें, सही से देखना समझें और सही प्रेडिक्शन करने की कोशिश करें। एवरी टाइम सिर्फ सूर्य राहु के साथ बैठा है, ग्रहण योग बना रहा है, इसीलिए तबाही मच जाएगी, ऐसा नहीं होता। जी हाँ, क्योंकि सूर्य को राहु के साथ बैठे हुए पंद्रह दिन से ज्यादा हो चुके हैं। अगर आप सभी को यकीन नहीं होता चेक कर लीजिए, फोर्टीन्थ ऑफ मई दो हज़ार इक्कीस जब सूर्य ने राशि परिवर्तन किया था, वृषभ राशि में गए थे और आज ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट नौ जून यहां पर आ चुकी है, पंद्रह दिन से ज्यादा हो चुके हैं। पूरा समय आराम से निकला है, कहीं कोई बुरी बात नहीं हुई। सूर्य ने राशि परिवर्तन करके राहु के साथ ग्रहण बना के कोई भी नेगेटिव चीज यहां पर नहीं करी। एज I told you कि this time Rahu जो है वो डाउन हो चुका है, यहाँ पर राहु के पास अपनी एनर्जी नहीं है और राहु के पास उतनी एनर्जी भी नहीं है कि वो कुछ कर पाए। इस कारण से राहु का प्रभाव यहाँ पर कम चल रहा है और इसी कारण से चीजें जो है वो बैलेंसिंग सिचुएशन पे आती हुई नजर आ रही हैं। तो एक बड़ा तूफान, एक बड़ा भूकंप, एक बड़ी सुनामी या फिर इस तरह की कोई बातें, इस तरह की कोई र्यूमर्स, इस तरह की कोई अजम्पशंस ये यहाँ पर बाहर निकल के आने वाले हैं। ये बहुत क्लियर कैलकुलेशन यहाँ पर आपको बता रहा हूं। और साथ ही साथ एक और कैलकुलेशन बता रहा हूं, इसको भी नोट कर लीजिएगा, आप सभी के लिए काम आने वाली है। वो सभी लोग जो मार्केट में अपना काम करते हैं उनके लिए एक सरप्राइज लेके आ रहा हूँ। बारह तारीख से लेके पंद्रह तारीख तक मार्केट में अगर आप हैं तो आप डेफिनेटली पैसा लगा लीजिएगा, आपको फायदा हो सकता है। यहाँ पर ऐसे चांसेस यहाँ पर बनते हैं। मार्केट ऑब्जर्व कर सकते हैं, बारह से पंद्रह के बीच में मार्केट में एक बड़ा उछाल यहाँ पर देखने को मिल सकता है। स्पेशली ट्वेल्व फोर्टीन दो दिन जो है वो यहाँ पर कहीं ना कहीं उछाल वाले रहेंगे। सोलह तारीख को मार्केट फिर से डाउन जाएगा, तो ये जो एक एक छोटा सा फ्लक्चुएशन है ये यहाँ पर ज़रूर देखने को मिल सकता है। मुझे अपडेट ज़रूर करिएगा कि मार्केट का क्या रिजल्ट रहा, because मैं मार्केट देखता नहीं तो मुझे इतना समय मिल नहीं पाता। गोल्ड यहां पर जरूर जंप मारेगा और गोल्ड यहां पर जरूर उठता हुआ दिखाई देगा। तो इसी तरह से और भी आने वाले समय में ज्योतिष की गणनाओं को मैं आप, आप सभी के सामने लेके आऊंगा और आप सभी को बताऊंगा कि कैसे ज्योतिषीय गणना यहाँ पर होती है। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है दोस्तों? इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ज्योतिष पर विश्वास करना चाहिए। ऐसा नहीं है, ज्योतिष एक अंधविश्वास नहीं है। Just the main important thing कि आप कैसे कैलकुलेशन करते हैं उसके ऊपर सारी चीज़ें निर्भर करती हैं। ऐसा होता है काफ़ी बार चीज़ें सही जाती हैं, काफ़ी बार चीज़ें गलत भी जाती हैं, कभी कभार चीज़ें अप टू the mark नहीं जाती। उसमें बहुत सारी कैलकुलेशन होती हैं। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर किसी की जॉब आज की डेट में नहीं लग रही है, किसी का बिजनेस स्टेबल नहीं हो पा रहा, बट उसकी कुंडली में अगर चांसेस बन रहे हैं, योग बन रहे हैं, बट सराउंडिंग्स के कारण से, नेचर के कारण से, मार्केट डाउन है, इस कारण से बहुत सारी चीज़ें अगर अफेक्ट कर रही है तो वो पॉसिबल है, ऐसा हो सकता है। इसमें ज्योतिषीय गणनाओं को गलत बोलना एक तरह से कहीं ना कहीं नासमझी हो सकती है, क्योंकि अगर योग बन रहा है it means कि योग जो है वो आपकी फेवर के लिए बन रहा है, वो आपको फोर्स नहीं कर सकता कि ऐसा करना है और ऐसा नहीं करना है। बट नेचर में जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो नेचर के पीछे कोई फोर्स नहीं है। आपके पीछे नेचर का फोर्स है, नेचर के पीछे किसी का फोर्स नहीं है। That is exact the things are going to happen over there. तो डेफिनेटली यहाँ पर चीज़ें इस तरह से हो सकती हैं। बहुत जल्दी प्रेडिक्शंस में मैं एक बहुत बड़ा चीज़ यहाँ पर करने वाला हूँ और आप सभी के सामने रखने वाला हूँ। उम्मीद करूँगा कि आपको अच्छा भी लगेगा एंड आप सभी उसे महसूस भी करेंगे। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।